भारत खान पान का भंडार है यहां हर रसोई में पारंपरिट एवं आधुनिक रूप से खाना बनाया जाता है इस भंडार को खोजने के लिए स्वाद एक अनोखा जरिया है यह चैनल भोजन प्रिय के लिए एक मात्र खोज है स्वाद का यह प्रेत आपको इडली के विभिन प्रकार के रुची से वाकिफ कराना है यह चैनल वैसे ही कुछ व्यंजनों को आपके सामने प्रस्तुत करता है बीट रूट इडली आज नारियल और बीट रूट के इस्तिमाल से एक कलरफुल इडली बनाएंगे तो चलिए देखते हैं इसे बनाने की विधी आवश्यक सामागरी तेल आवश्यकता अनुसार अद्रक एक चमच लहसन एक चमच सौंफ देड़ चमच बीट रूट दो नारियल का दूध एक कप कस्किया नारियल दस ग्राम इडली चार बनाने की विधी सबसे पहले कड़ाई गरम करके उसमें तेल डाले और उपर से अद्रक लहसन डालके भून ले सौंफ और पहले से उबला हुआ और छिलका निकाला बीट रूट यानि की चुकंदर लें और काट के कड़ाई में डाले अब इसे अच्छे से बून ले अब इस मिश्रन को मिक्सी जार में डाले और पीस ले दूसरे कड़ाई में नारियल का दूद और पीसा हुआ मिश्रन डालके अच्छे से मिला ले और उसमें पहले से बना इडली डालें और अच्छे से मिलाएं बाद में इस इडली को कस किया हुआ नारियल से लपेटे और प्लेट में निकाल ले इसे धनिया पत्ती के साथ गार्निश करें हो गया बीट रूट इडली तैयार इस इंट्रस्टिंग रसिपी को आप अपना ब्रेकफास्ट का मेन्यू ज़रूर बनाएं और ऐसे ही कुछ और इंट्रस्टिंग रसिपीस के लिए हमारे चैनल स्वाद को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें